हालो स्क्रेडेंट्स वेलकूम आगें मैं हित अर्याशी शर्मा कॉमर्स टेक्ट्रार को डिनाल कॉमर्स ता एक होर कॉंटेंट सांजा करन जा रहे हैं एक होर कॉंसेट्ट जेडनात थोडा आपन्वर्ल्स समा को मसुक्र इवड़ है विशेश करके एकांटेम के अशक हाए वला कि तोड़ा यढधा समय हैं वाघ्सान बनेंगा तुसी कंटेंट्स तूमज़ फाहोंगे और के सब्ज़क पर इविंट्रस्ट पनेंगा एक नमा complex मेरे ना चलो किस तरह समझांगे लागे वीडियो लिखनी पाई पी एंट तक लेट्स मोग हैड विद्नी हेलो स्टुडेंट्स तुडेज माई टॉपिक इस वाओद डेबिट एंट क्रेडिट कॉमर्स वाला ही ता पहचानी डेबिट ते क्रेडिट नाल है जदो भी कोई गल करता है कॉमर्स ते विच की सिख्या प्लास वं दे बचेया था एक कोई जवाब हुंद है डेबिट क्रे ते नाल ही असी जिखांगे डिवल आस्पेक्ट कॉंसेट विगां से दा प्रिंसीपल्स अफ डिवलेटी इन अकाउंट एंसी सब तो पहला सानुपाता होना चाहिए जेकर तो अनुकी क्वेश्चन पुछले के डेबिट ते क्रेडिट दा मतलब किया तो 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 जवाब साफ सुत्रे शब्दां विच एक कोई होना चाहिए दियाओ इस नो मीनिंग ओफ डेविट एन क्रेडिट एड आल डेविट देड़ दा अपने आप देविच कोई अर्थ नहीं है डेविट एन क्रेडिट जस्ट एक टी टाइप अकाउट दियाँ दो साइड्स नो डो डिरेक्शन दो शोग कर दे तें टू साइड्स ओफ टी अकाउंट टी अकाउंट की चीज़ है, टी अकाउंट न जे तुसी देखोए थे, तो अड़े सामने ए वाला बने हुए, अकाउंट से विच जदो आसी किसे व्यक्ती दा, एक तरान दा, किसे फर्म दा, किसे कंसर्नल सुन दा अटाउंट बनाने तो दी शेप इस तरान दी हुन दी है, ए लेफ साइड है, तो ए राइट साइड, लेफ ओत। सिर्फ ये अइन नहीं है, we should clearly about it in our mind debit and credit has no meaning at all इन्हों कोई definitions दे बिच नहीं बन सक देया सी ते हून आओ एक एक नो जानन दी कोशिश कर देया के फिर एदी application की है first of all debit debit refers to enter an amount on the left side of account मैं तो नो पहला मिदस है debit refer कर दा है मतलब है जिदा के किसे account दी लेफ्ट साइड ते it doesn't mean or never it means that there is either debit means increase or decrease don't think it यह हुजा कदे भी ना सोचो के debit दा मतलब किसे चीज दा किसे account दा increase होन है जा decrease होन है यह हुजा नहीं है it depends upon the nature of account account जी मैं आसी मैं तो नो पिछली मेरी नालदी वीडियोस ने इस तो पहला भी मैं share केती है आने account ते होधी किसमा दी personal account, real account, nominal account ओ account ते depend कर दा कि उस account दी किस account नो असी गल कर रहे हैं किस account दे एफेक्ट पहरे है business दे, lane देन करके, transactions दे करके फिर होधी increase है, decrease decide होन है debit ते credit दे नाल ही सिर्फ increase ते decrease decide नहीं हो सकदा it should also be clear in our mind so debit means one thing should be clear जो दो भी किस account नो debit किता है this means T account दी left side दे होधी next one है साड़े कोल credit credit refers to enter an amount of transaction on the right side of an account पाव फिर होई का के T account है ये दिज़ी right side है credit side credit जो दो भी किसे account नो कर दे है ता इस दी right side दे होते है credit कदो होना है separate नहीं हमने debit and credit में represents either increase or decrease upon based upon debit or credit no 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 it depends upon the nature of account debit ते credit दे करके कोई account कदो debit जा credit होना है इस एस करके नहीं होना है कि कोई particular account increase हो रहा है जा decrease हो रहा है ता एक permanent rule है और debit ही होना है जे increase हो रहा है हुँज है नहीं it depends on nature of account account दी किसम के दी है personal है real है या nominal वह सी अगे भी करांगे दे वारे detail दे विच ता एक गल clear होने चाहिए credit refers to enter an amount of transaction on the right side of an account ता एक गल साफ हो गही है के debit ते credit सिर्फ एक टी account जिन्हों सी account कहने है ओद यहां दो sides नो represent कर देने next one rules of debit and credit आओ हुने ते नियम दी का लगरे जिदे मैं कर रहा है ते नो debit क्यों कर दे credit क्यों कर दे left ते क्यों शो करना है right ते किस account नो क्यों शो करना है कारन हो दा there are certain rules of debit and credit it should be clear to us there are basically two different approaches dealing with the rule of debit and credit one approach is traditional approach and second one is the modern approach दो वक वक पहलू ने debit ते credit दे rule एक traditional approach है प्रम प्रावादी जड़ी पुरानी चली आ रही है एक modern approach है तो अदे बच्यान दी approach मदलब traditional तो बाद वाली जड़ी approach है और equation system बेस दे होते है असी दोना नो अगेस दे बारे discuss करांगे जी में सब तो पहला case first when accounts are classified on accounting equation basis और modern approach this is what I am discussing आओ इस दे बारे गल करिए modern approach दे बीच account नो total पंच हिस्यान दे बीच बंड के देखे जानद है पंच हिस्यां च बंड़ी आ गया assets account, liabilities account, incomes और revenue account, expenses account, equity और capital account एक पंच से पंच modern approach दे अनुसार business दा कोई भी account है जड़ा business दी कोई भी transaction है ओदा account हार हाल चे पंजा चो किसे एक दे विचानवाल है हुन asset account है इनो debit कदो करना है ते credit कदो करना है असी हुने यह सिखना है liability नो debit credit कदो करना है, income नो debit credit कदो करना है आओ इदे वारे चर्चा करिए asset account मालो machinery account, building account यह सारी यह assets ने asset से वारे detailed video भी मेरे जानकर ही channel दे विच है तो उसी वह भी देख सकते हैं किसे भी asset value जेकर business increase हों दिया है पाप business ने कोई नमी asset purchase कर लिए value increase होगी ताँ उस particular asset नो असी debit करांगे जे asset कोई पुरानी हो चुक किसी बेच थी, value ज कमी आगी किसे होर कारन करके, depreciation करके, किसा आवट करके, उदी value ज कमी आई ताँ उस asset दे account नो असी credit करांगे, liability जे liability increase हों दिया है, कोई भी liability चाहे हो creditors ने, या bills payable है, loan है, जे कर business दी, liability increase हों दिया है, loan लिता है, आसी होर ले लिया, इन्हों liability दा increase होना केंदेने, ता उस liability दे account नो असी credit करांगे, पाव bank loan सी, bank loan account नो credit कर दांगे, ते जे कर आसी कोई liability pay off करती होजे विचों पुगतान करता होदी payment करती, ता एदा liability साथी देनदारी decrease हो रही है, उस्च कमी आ रही है, ता लाइविल्टी दे account नो असी debit करांगे, next one income and revenue, जे कर business दी या incomes सानू सारा नो पाता है, जे increase हो रही हो रही है, कोई income सानू receive हो रही है, ता उनू की करांगे credit, जे income कोई कमी आ रही है, जिस amount नो कमी आ रही है, ता उस amount दे ना उस income account नो असी की करदांगे debit करदांगे, उस तो बाद expenses जो दो business दे expenses होंदे ने, जा expenses raise होंदे ने कोई नमा खर्चा हो जन्द है, उस particular expenses दे account नो असी debit करदांगे, मालो बिजनस ने salary पे की थी, salary बिजनस आ, means एक खर्चा हो गया, ता salary count नो जाके debit करदांगे, ते जिकर असी बिजनस नो expenses दे वीच, किसी तरह दी कमी आई है, ता expenses account नो सी credit करदांगे, rarely कमी नहीं होंदी, ना खर्चयां दे वीचे, generally ना income दे वीचे होजा, rarely होंदे, but फिर भी possibility है, equity ते capital, capital की होंदी है, business man ने, जो business दे वीच पैसा लगाया, that amount is known as capital, the amount invested by businessman in the business is known as capital or equity, जदों भी business से capital increase हो रही है, ता एक तरह देखे है, भी liability increase होगी, ता सी capital दे account नो की करदांगे, credit, जे liability पाव, capital दे वीच, कमी आ रही है, ता सी नो की करदांगे, debit, these are the rules of debit and credit in modern approach, एनू पूरी तरह मन दे वीच, print out कर लो, एक तरह दा, पूरा print out, समझ गे, तोड़े मान ची का, hard दे soft copy हमेशा रहनी चाहिन दी है, जदों सानू एक clear होजेगा, ता आगे, सानू अकाउंटेंसी दा कम समझो, अदा खत्म हो गया, सानू permanent चटी accountancy है, ओ आनी शुरू होगी, next is second case, that is very very important, golden rule of accountancy, accountancy दा golden rule की है, पाई, gold दी दा वैसी value हों दे, इस करके, इस rule दी भी बहुत value है, सानू सारा नू पता है, traditional approach दे विच, अंडर traditional approach, there are three types of account, personal account, real account, and nominal account, personal account चाहसी की किता सी, जिते persons ने, चाहे natural ने, artificial ने, रिपर्जेंटेटिव, ए दी video account दे विच है, तुसी ओ भी चेक कर सकते हो, जो मेरे ही अपने channel दे है, real account दे विच, दोनों टाइप दिया, assets दिया ने, चाहे ओ, tangible ने, intangival, nominal सारे expenses, income, losses, gains, सारे nominal account दे विच, include हों देने, rules की ने, debit the receiver, credit the giver, रापत करन वाला दे देन वाला, yes, person ही हो सकता है, if any person is a receiver due to certain transaction, then that person's account going to be debited, if that person is the giver, then the account of that person is going to be credit, जे कर कोई व्यक्ती business दे ट्राइक्शन दे करके, receiver है, कुछ प्रापत करन वाला है, ताह उस व्यक्ती दे personal account में दे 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 गिवर है, जे करो ही चीज़ देन वाला है, ताह वोदे account में दे credit कर दांगे, या क्यासी examples कर दे है, होर clear जाता assets business आनगी है, जा जानगी है, जे कोई asset आरी है business दे वीच, debit word comes in, credit word goes out है, ता मतलव पता होवे, सिर्फ cram नहीं करना, सानो तोता वनके नहीं रटना है नू, जदों भी कोई asset आनदी है business, मालो machinery आई, ताह machinery account debit, मालो आसी building दे एक पार्ट बेज था, sell out कर था, this means आडे business दे वीच हो दे, ownership काट की बाहर चलीगी, ताह उस building दे एकाउंट मासी credit कर दांगे, nominal account सारे expenses, losses, income आदेने, ताह जिनने भी expenses या loss हो रहेने, उना expenses या losses दे एकाउंट मासी debit करांगे, and credit all income and gains, जे कर business कोई income हो दिया है, कोई gain हो रहा है, ताह उस account मासी credit करांगे, for example, interest received to the business business नो interest मिले या, interest की है, income है, ताह interest account मासी की करांगे, credit, ते जे कर business ने interest पे की था, interest paid by the business, expenses है, ताह उनो expenses दे मान दे होए, उनू की करांगे, debit करांगे, it should be clear to all of us, that is the golden rule of accountancy, so please be alert, सोना नहीं हाजे, हाजे कुछ हिस्सा बहुत important बाक्की है, आओ उनू भी जाना दी करीए, कुछ ए चीज भी तोड़े बहुत काम आएगी, याद रख्यो, assets ते liabilities decays देविच, एक important note तोड़े सामने पेश कर रहे है, कोई भी assets नो debit जा credit को दो करना है, debit और credit, all assets when, को दो करना है, debit if assets increase, credit if assets decreases, यह मैं equation system चीज़ भी दस्यासी, but बढ़ा कामान वाला rule है, वी त्यान रख्यो, debit and credit liabilities when, किसे liabilities नो, कदो debit जा credit करना है, debit if liability decreases, credit if liability increases, त्यान ना देखो, इना दा पाई, बिल्कुल उल्टास वंद है, एक जे कर नीचे नो जा रहे है, दूसरा उपर नो, debit दे credit देविच, reverse rule ने, assets दे liability देविच, जे acid increase हो रही है, debit करना है, decrease हो रही है, कट रही करना है, liability increase हो रही है, तो उनो, credit दे दरना है, जे कर liability decrease हो रही है, किसे transaction दे करके, business दे लेन देन दे कारण, ता असी उस liability देखा, उनो, debit करांगे, next, एक और concept दे आन रख्यों, जो दो असी इस सारे account दे, debit credit system देख रहे है, dual aspect concept और duality principle, यह है कि यह, दोरा effect, it implies that, each and every business transaction has two effects or two aspects, जो दो बिसनस दे विच, कोई भी transaction कोई लेन देन होन दे, ता हो दोरा effect पना, double effect, means each transactions, having both debit and credit aspects, with equal monetary value, कोई भी business transaction, उसे account दो effected होन, 10 होन, या more than 3, उस तो भी जादा, but it should be clear, with each and every transaction, dual aspect or dual equal aspect means that, equal amount going को भी debited, as well as of credit, जिनना amount असी debit करना है, उनना सी credit करना ही करना है, that is called dual aspect concept, so such effects depends upon the rule of double entry system, किस तरह, ताहिए उन्हों double entry system भी करना है, क्योंकि dual aspect है, for example machinery purchased 5000, business ने machinery purchased गेती, dual effect किडे account थे हो गया, त्याना सुचो एक machinery थे हो या, एक cash थे, machinery आ रही है, real account रे विच, what comes in debit, machinery नो असी debit करांगे, cash, every real है, क्योंकि machinery पर चेज़ गेती है, cash जा रहे है, what goes out credit, every real account है, ताह cash नो असी credit करता है, त्याना देखो, जे 5000 रूपीज debit होनगे, ता 5000 ही credit होनगे, that is dual aspect concept, एक example दिमांग चलाख लो, concept आपने अब clear हो सेगा, next one, कुछ entries करके देख देख दे है, आओ तो नो journal entries बनाके, accounted बनान दी कोशिक करी, एक श्रवाती stage है, initial stage देख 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 बात वड़ा लग देख, एक example है furniture purchased, furniture purchased, purchase किता है, इन्हों सोचना की में है, असी दो चीजा सोचने हैं देना है, पहला हम देखना है कि केड़े दो account थे असर पहर है, furniture purchase किता है, cash purchase किता, naturally जोदो कुछ नहीं देता विया, furniture देख देख देख, दूसरा cash दे, हुन असी decide करना होंद है, furniture दे, cash किस type दे account ने, furniture real account है, cash भी real account asset है, नियम की ने real account है, विच principles में है किता है, debit what comes in, credit what goes out, जो आ रहे है, उनुँ debit करो, जो जा रहे है, credit करो, क्योंकि दोनों ही real account है, तो furniture is coming in, furniture आ रहे है, furniture नुँ debit करांगे, cash is going out, cash बार जा रहे है, cash नुँ गी कर दांगे, credit, एक और example, foot offer, salary paid, having equal effects on to, दो effect है दे भी पहाँगे, salary pay किती है, एक effect पहाँ बेटे salary थे, तन खाते वही, जड़ा तोड़े कोल कायम करते है, नुँ पैसे था देने पहाँगे न, salary pay किती है, salary business था expenses हो गया, expenses nominal account हो देने, ते cash pay किता है, जो salary pay किता है, cash दे रूप गई, तो business थी एक asset है, real account, हुन nominal account था rule देखो की है, all expenses debited, तो nominal account था मतलो salary account है, salary account थाँगे, real account थे वीच की किता है, असी जे cash जा रहे है, क्योंकि salary pay किती है, business थो बाहर जा रहे है cash, credit what goes out, असी उस asset देखा हुनु, credit कर दांगे cash account था salary account debit हो गया cash account credit, असी पहला एही सिखने है, debit दे credit किमें decide हो देने, तीसरी for example final foot effort, time is also running out, cash received from Arvind, Arvind तो cash मिल या, दो account थे effect है, cash थे Arvind, Arvind person है, personal account है, cash, asset है business, the real account है, same, but इस वर cash salary था जा नहीं रहे है, ता cash account था real account थे वीचा सी treatment किता सी debit what comes in, उस account नू debit कर दो, जो business दे वीचे आ रहे है, ता cash है, cash आ रहे है cash था cash account नू की करांगे debit, Arvind personal account है, personal account चासी किता सी credit दा giver, क्योंकि cash सा नू देन वाला कोन है, Arvind, Arvind is a giver, इस करके Arvind दे account नू की करांगे सी credit, so यह बहुत important है, इना चीजा नू correlate करके देखो, जो मैं तो नू golden rules करवाए सी, तो account एंसी दा process बड़ा असान हो जाएगा, So students, in conclusion, मैं तो न आले ही गल कह सकते हैं, कि आसी आज दी इस video देविच, जो कुछ देख्या हो, देविच विशेश रूप देविच आसी, जो साड़ा basic concept सी debit and credit, debit credit की ने, कदे भी एना दसो के debit credit मीन की है, अर्थ कोई नहीं, एक ज़स्ट application है, एक directional है, एक directional position है, एक अकाउंट देविच जड़ा T-type अकाउंटा सी दस है, कि साड़ी जड़ी left side है, ओ account दी जड़ी left side, ओ debit side के दूसरी है, जो right side है, ओ साड़ी अपनी, साड़ी अपनी जो right side सानों मैं सु सुन दी है, ओ account देनों पे credit side हो दी है, इस दो बाद असी debit दे credit rules नों discuss की था, under two methods, one is a traditional approach, ते दूसरा सी जड़ा, ओ सी साड़े को ल, a modern approach, और equation based system, यह नों आसी एक एक करके discuss की था, ओ दे भी जो first approach है, equation system based, ओ अप्रोच की है, ओ दे भी चासी बिस से है, कि पांस दे अकाउंट ने, जड़े मैं पहले वीडियो दे भी डिटेल दे भी जदस है, अकाउंट वाली जो मेरी वीडियो है, ओ दा link में में नीचे दे सकते हैं, तो सी मेरे चैनल दे भी दे सकते हूं, पांस ट्राइब दे अकाउंट ने हो दे वीच, assets अकाउंट, liabilities अकाउंट अकाउंट, income और revenue अकाउंट, capital और equity अकाउंट, इना दे वीच, debit दे credit दे रूल की ने, आज दी वीडियो दे वीच असी detail दे वीचे दे गलवाद की थी, उस तो बात दूसरा concept सी, debit दे credit दा रूल, traditional method दे वीच, जिनों की गोल्डन rule of accountancy जानने हैं, कि तिन टाइब दे अक आज चरचा गिती, nominal दे वीच, all expenses and losses treated as debit and all income and gains should be treated as credit, एदे वारे सी detail चरचा गिती, फिर आज दी वीडियो दे वीच, तो नो dual aspect concept दे वाई दस है, कि हर business transaction दरा 12 September, इही कारने dual aspect principle, accountancy दे वीच लाग दे वीच, लाग दे वीच, लाग दे वीच, लाग दे वीच, लाग दे में लो suggest करो, तांकि विद्यार्थियों दे अजिप्लाइ कर से लिए, उस content नो सुदार से लिए, तो अडले एक नवा वीडियो बड़ी जल्दी, चाहे ओ accountancy दा है, economics दा है, जाप commerce दे और subjects दा, मैं जल्दी लेके आ रहे है, जानकारी है channel दे, तर तर इस video नो, तुसी like भ करो, तो इस video नो बार बार देखे, content नो clear कर दी कुछ करो, thank you very much, let's wait for a new video, again